आ, हमारे साथ Piyush Goyal केंद्रीय मंत्री Piyush Goyal प्रधानमंत्री मोदी के अमेरिका के ऐतिहासिक दौरे पर आप क्या कहते हैं? कांग्रेस कह रही है पहले भी इस तरह के सम्मान होते रहे हैं और इसमें बड़ी बात क्या है?
बहुत दुर्भाग्य है कि कांग्रेस पार्टी हर एक चीज को राजनीतिक चश्मे से देखती है। ये सालों साल से परंपरा रही है कि विदेश में हम भारत के बारे में एक आवाज, एक स्वर में बात करें। अमित जी, आप तो जानते हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी जी भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए यूनाइटेड नेशंस गए थे जब कांग्रेस की सरकार केंद्र में थी।
जी।
प्रधानमंत्री नेहरू जी की विजिट भी अच्छी रही थी। हमने कभी भारतीय जनसंघ ने उन किसी भी प्रधानमंत्री किसी भारत
जी प्रधानमंत्री पहुँच गए हैं प्रधानमंत्री पहुँच गए हैं आप देख सकते हैं। एक पल और Piyush Goyal मेरे साथ हैं। Piyush Goyal मैं आगे की कहानी करता हूँ। प्रधानमंत्री मोदी ने यूएन मुख्यालय में योग किया। इसके ठीक बाद कांग्रेस पार्टी ने भी ट्वीट किया और कहा मौनासन जुमला आसन और कैमरा आसन और प्रचार आसन और वस्त्र आसन। क्या कहना चाहते हैं आप? पीयूष जी।
अमित जी, अब तक तो आप लोग भी समझ गए होंगे कि कांग्रेस के बेबुनियाद बातों में भारत की जनता में को कोई रुचि नहीं है। वो बस अपने आप को सुनाने के लिए ये ट्वीट करते हैं और उनका थोड़ा इकोसिस्टम इस ट्वीट को पढ़ता है।
दुनिया भर में प्रधानमंत्री मोदी और भारत का डंका बज रहा है, लेकिन विपक्ष मिलकर पटना में एक बड़ा मास्टर प्लान तैयार कर रहा है। 2024 में बीजेपी को मात देने की रणनीति बना रहा है। ममता बनर्जी, अरविंद केजरीवाल जी, नीतीश बाबू, कांग्रेस से अखिल कांग्रेस, अखिलेश यादव सब साथ में आने की तैयारी में है।
मैं समझता हूं उनका अपना काम है, उनका राजनीतिक काम है, उन्होंने अवश्य मिलना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए। जो भी अपना बचा कुचा है उसको बचाने के लिए जो भी वो प्रयास करते हैं वो उनका अधिकार है, उनको करने देना चाहिए। हमें उसमें कोई टिप्पणी करने की आवश्यकता नहीं है। ये जरूर बड़ा आश्चर्य लगता है कि एक तरफ लड़ते हैं, दूसरी तरफ मित्रता करते हैं, एक राज्य में एक दूसरे को तू तू मैं मैं करते हैं, गाली गलौज करते हैं, फिर जाके एक टेबल पे बैठ के कुछ चर्चा करते हैं। हमें समझ नहीं आ रहा है कि ये जो चर्चाएं हो रही हैं, जो विपक्ष को मिलने की बात हो रही है, इस पे कुछ सिद्धांत भी है कि नहीं।
बिहार कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह कह रहे हैं कि कांग्रेस सबसे ज्यादा सीट जीतेगी, इसलिए पीएम पद पर राहुल का ही हक बनता है, अधिकार बनता है, उनकी से ज्यादा होगी। उनका ऑफिशियल बयान है।
भाई, वो कांग्रेस के नेता है, उनका पूरा अधिकार है कि वो अपने हिसाब से आ, सपने लें, शेख चिल्ली की सपने लेने का किसी ने उनको रोका नहीं है।
जी।
उनकी पार्टी के नेता राहुल गांधी हैं, वो स्वयं राहुल गांधी जी बोलने को तैयार नहीं है, स्वीकार करने को तैयार नहीं है। उनके यहाँ तो झगड़े यही चलते रहते हैं कि पार्टी तय भी करती है कि अशोक गहलोत नेता बनेंगे, पार्टी के अध्यक्ष बनेंगे। अशोक गहलोत उस बात को भी लात मार देते हैं, कहते हैं कि नहीं मुझे नहीं बनना। उनके तो नेता ही अध्यक्ष बनना नहीं चाहते। मुझे लगता है कि एक पार्टी जिसका नेतृत्व कोई खुद ही पार्टी के नेता स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है, वो कैसे देश का नेतृत्व?
जी जी। पीयूष जी पीयूष जी, थोड़ा ऑफबीट सवाल है, ऑफबीट सवाल है। शरद राव पवार कह रहे हैं कि बीजेपी दंगे करवाती है। गोयल साहब।
आरोप लगाने में कोई टैक्स नहीं लगता और शरद पवार जी भूल रहे हैं और उन्होंने एक आईने में अपने खुद के सरकार का समय याद करना चाहिए कि जब जब कांग्रेस या एनसीपी की सरकार आई है, हर प्रदेश में और खासकर महाराष्ट्र जहां से मैं आता हूं, कितने दंगे हुआ करते थे, कितनी तकलीफें होती थी, कितने सांप्रदायिक दंगे थे, कितने जाति के आधार पर दंगे रहते थे, कितने अस्थिरता थी और किस प्रकार से कानून व्यवस्था चरमराई हुई थी। मुझे लगता है माननीय शरद पवार जी को ज्यादा अनुभव होगा इस विषय के बारे में, इसलिए वे इस प्रकार के आरोप लगा रहे हैं।
जी।
वो भूल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी एक
जी पीयूष जी।
Distinguished guests, the President of the United
समाज में समन्वय, समाज में समरसता लगाने वाली पार्टी है।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।